नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। आज हम बात करेंगे दोस्तों मिर्च में एक ऐसी रासायनिक खाद के विषय में जिसको आप डालकर बहुत ज़्यादा पौधे में वृद्धि देखने को मिलेगी। ये कहना उचित होगा दोस्तों कि इसको डालने के बाद जो पौधे में घंटों के हिसाब से पौधों में वृद्धि देखने को मिलती है। ये देख सकते हैं, ये कुछ इस तरह से खाद है। यदि आप एक पौधे के लिए प्रयोग करना चाहते हैं तो लगभग आपको 10 से 20 दाने लेने होंगे। चूँकि ये बहुत छोटा-छोटा दाना है, बड़ा दाना होता तो दोस्तों लगभग 4 से 5 ही दाने हमारे लिए पर्याप्त थे। इनका ज़्यादा प्रयोग हमें पौधे पर नहीं करना चाहिए। लगभग 15 से 20 दाना अभी हमने फ़िलहाल एक पौधे के लिए लेना है और एक पौधे में दोस्तों लगभग 15 से 20 दाना पर्याप्त होता है। चूँकि इसके ज़्यादा प्रयोग से दोस्तों जो पौधे हैं वो बहुत तेज़ी से बढ़ने लग जाएंगे। इसका प्रयोग दोस्तों पौधे के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक भी होता है। इसका प्रयोग उचित मात्रा में ही करना चाहिए। चूँकि ये इसमें देखा जाए तो जो नाइट्रोजन की मात्रा है वो बहुत ही अधिक पाया जाता है। इसका जो प्रयोग है हफ्ते में नहीं करना चाहिए हमें, मंथ मंथ में दोस्तों वन मंथ में हमें एक से दो बार ही इसको प्रयोग है लाना चाहिए बहुत ज़रूरी होने पर, वरना दोस्तों ये जो पौधे हैं उनको बहुत तेज़ी से ग्रो करता है। लगभग बड़े दाने होने के होते तो दोस्तों लगभग 4 से 5 ही दाना प्रयुक्त होते, लेकिन दोस्तों ये अभी छोटे-छोटे दाना होने के कारण हमें इसे 10 से 15 जो दाने हैं उसका प्रयोग करना पड़ रहा है। इससे जो पौधे का ग्रोथ है दोस्तों उनमें बहुत ही अच्छी ग्रोथ देखने को मिलती है। साथ में जो मिर्च का पौधा है वो पूरी तरह से हरे रंग में हो जाता है। यदि आपके पौधे में हरियाली की कमी है तो आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। साथ में इसका प्रयोग करने से पहले दोस्तों आपको जो मिट्टी है उनमें पानी की सिंचाई कर देनी है, चाहे आप यदि खाद देने के तुरंत बाद इसमें पानी की सिंचाई कर देना। तो चलिए हम यहाँ पर जो उनकी पौधे हैं दोस्तों इनमें लगभग 10 से 15 जो हमारे पास पर्याप्त है उनको डाल देते हैं कुछ इस तरह से। ध्यान रहे दोस्तों मिट्टी गीली होनी चाहिए इसको डालने से पूर्व में, या तो जस्ट डालने के बाद आप इसमें पानी की सिंचाई कर दें। तभी हमारे पास जो मिट्टी है दोस्तों वो पूरी तरह से गीली है तो हमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है। कुछ इस तरह से पौधे में डाल दीजिए, आपको कुछ ही दिनों में देखने को मिलेगा जो पौधे हैं दोस्तों उनमें अच्छी तरीके से ग्रोथ देखने को मिलेगी। पूरा पौधा हरा रंग का हो जाएगा। साथ में जो इनमें फल और फूल की संख्या उनमें वृद्धि होगी। इनका हमें ज़्यादा प्रयोग नहीं करना चाहिए। कम समय, जो कम समय में आप यदि ज़्यादा उत्पादन लेना चाहते हैं तो उसका प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों इसका ज़्यादा प्रयोग पौधे के लिए नुकसानदेह होता है। साथ में मिट्टियों के लिए भी नुकसानदायक होता है। चूँकि पाए जाने वाले मिट्टी में जीवाणु होते हैं, जीवाणु चाहे वो कचुआ खाद ही क्यों ना हो, कचुए क्यों ना हो, वो दोस्तों इनकी वजह से मर जाते हैं। चूँकि इनमें बहुत ज़्यादा मात्रा में नाइट्रोजन पाया जाता है। आप यदि कछुए को पकड़ के अपने हाथों में ले के उनमें दोस्तों ये जो खाद है यूरिया है इसको डालते हैं तो वो जो कछुए हैं दोस्तों वो पूरी तरह से मर जाएगा। तो ये मिट्टी के लिए देखा जाए तो एक नुकसान भी है, लेकिन इसका लिमिट समय में प्रयोग दोस्तों फ़ायदेमंद है। यदि आप इसका बहुत ज़्यादा उपयोग में लेते हैं तो ये आपके मिट्टी और आपके पौधे के लिए नुकसान है। चूँकि जो पौधा है इसे दोस्तों घंटों के हिसाब से बढ़ोतरी।